आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, तो हमारा क्वेश्चन है a radiation emitted from a hot iron is photon और क्वांटम। तो हमसे क्वेश्चन में कहा गया है कि जब जो रेडिएशन इमिट होता है एक हॉट आयरन से वो photon या फिर क्वांटम होता है, तो क्या ये सच है या नहीं है? तो ये एकदम सच है। जब हमारा हॉट आयरन की बात करें तो मान लेते हैं ये हमारा हॉट आयरन का बार है, एक हमारे पास ये क्या है, हॉट आयरन है। तो आ, क्योंकि ये हॉट है, हमें क्या दिया गया है, ये हॉट है। हॉट का मतलब इसके अंदर जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं, इसका जो मेटल है क्या है, इनकी हीट बहुत ज्यादा है। हीट ज्यादा होने का मतलब ये है कि इसके अंदर जो जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं वो एक्साइटेड स्टेट में है। किस स्टेट में है? एक्साइटेड स्टेट में। वो अपनी मैक्सिमम एनर्जी में है इस वक्त। तो मैक्सिमम एनर्जी में है तो यानी कि अब वो क्या करेंगे, वो रेडिएशन इमिट करेंगे। तो रेडिएशन इमिट करने के इसके पास दो तरीके हो सकते हैं। पहला तरीका क्या हो सकता है? पहला तरीका हो सकता है जब ये कॉन्टिन्यूअस रेडिएशन इमिट करे। ऐसे कॉन्टिन्यूअस रेडिएशन जब ये इमिट करेगा तब इसे हम क्या करें, कहेंगे, तब ये कहा, कहे, कहा जाएगा photon की, photon. तो जब कॉन्टिन्यूअस रेडिएशन इमिट होंगे तो वो फोटॉन्स के रूप में निकलेंगे, और जब नॉन कॉन्टिन्यूअस होंगे, अब नॉन कॉन्टिन्यूअस कब होंगे, नॉन कॉन्टिन्यूअस तब होंगे जब कॉन्स्टेंटली रेडिएशंस निकल रहे हैं। क्या निकल रहे हैं? कॉन्टिन्यूअस। ये क्या है, कॉन्टिन्यूअस का केस था, कॉन्टिन्यूअस। तो जब कॉन्टिन्यूअसली निकल रहे हैं फोटॉन्स तो उसके बाद क्या होगा, एक स्टेज ऐसी आएगी जिस वक्त इसकी एनर्जी कम हो जाएगी। तो जब इसकी एनर्जी कम हो जाएगी तो क्या होगा, तो जो एनर्जी है वो क्वांटा के रूप में निकलेगी। क्वांटा यानी छोटे-छोटे पैकेट्स के रूप में। ये कब निकलेगी? ये तब निकलेगी जब एनर्जी क्या हो जाएगी, ओवर हो जाएगी और इसकी एनर्जी बहुत ही कम होने लगेगी। तो ये क्वांटा के रूप में निकलेगी। किस रूप में? क्वांटा के रूप में। तो ये बात एकदम सही है, ये एकदम ट्रू है कि जब भी हॉट आयरन होता है ये एनर्जी को किस तरह से इमिट करता है, या तो ये इमिट करता है फोटॉन्स के रूप में या फिर क्वांटा के रूप में। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।